नमस्कार आप देख रहे हैं M.G. News आपके साथ मैं निला शहर और आसपास की खबरों लेकर हम हादर हैं शरू करेंगे प्रमुक खबरों से स्वच जमशित्पूर के दिशा में हो रहा है अनोखा पहल जमशित्पूर अदुसों के शेत्र समीदी इलापों में बेकार प्लास्टिक बोतल अलिम्नियम क्या नादी का होगा रिसाइकल लगेगा रिवोर्स वेंडिंग मशीन जमशित्पूर के कदमा में दस करोड की लागत से बनने वाले कन्वेंशन सेंटर का मंत्री सर्यू रॉय ने किया भूमी पूजन मंत्री ने कहा साक्षी में लाइबरी और सुनारी दो मुहानी में बहुत चल्द बनेगा पार्ग जमशित्पू में जिला प्रशासान अक्षेस और टाटा कमपनी द्वारा चलाया जा रहा है विशेश अभियार शाथिक व्यवस्था में सुधार के साथ साथ पार्गिंग की समुचित व्यवस्था और अड़े बाजी पर लगाई जाएगी रूप जलको शेट्र के स्कूलों के मनमाने रवईये के खिलाब शिक्षा प्रसार केमरों में भाज़पाने शिक्षा सत्याग्रे के तहत दिया एक दिवसी धरना अब ख़बर बिस्थार से स्वच्छ जमशित्पूर के दिशा में एक और अभिनाव प्रयोग किया जा रहा है प्लास्टिक बोटल, अलुमियम कैन, आदी को डस्ट पेन या लैंड फिल्म में चाने से पहले रोकने के लिए शेहर के तीन स्थानों पर रिवर्स वेंडिंग मशीन लगाए जा रही है लोग मिनरल वोटर, कोल ड्रिंग, सोडा, आदी पीने के बाद खाली बोटलों को इन मशीनों में डाल पाएंगे ऐसा करने पर उन्हें एक रोपे से लेकर दस रोपे तक का डिसकाउंट कूपन भी प्रिंट होकर प्राप्त होगा 18 की तरह दिखने वाले और उतने ही साइस की एक ऐसे उलेक्ट्रोनिक मशीन है जो सेंसर आधारित है टच स्क्रेन वाले आपरेटिंग सिस्टेम से युक्त इस मशीन में 600 बोटल तक संद्रा करने की छमता है मशीन में जाने के बाद बोटल या सॉफ्ट ड्रिंग क्या क्रश हो जाएगी यानि बहुत छोटे आकार में यह सब बदल जाएगी मशीन के भर जाने के बाद इसको समय समय पर खाली करना होगा कोई भी व्यक्ति सॉफ्ट ड्रिंग या पानी पीने के बाद खाली बोतल यहाँ वहाँ या डस्ट पीन में फेकने की बजाए इस मशीन में डाल पाएंगे बोतल डालने के लिए जैसे ही आरवीम मशीन की टर्ट स्क्रीन पर इंसर्ट बोतल आप्शन को चुना जाएगा रिसिवर विंडो खुल जाएगी साथ ही कोई भी विक्ति इसमें बोतल और कैन को डाल पाएंगे बोतल या कैन पर मुदृत बार कोड या क्यूर कोड को पढ़कर मशीन को पता चल जाएगा की आपने कौन सी बोतल इसमें डाली है उक्त कोड के अनुरोग मशीन इनाम की सूची का विकल्प स्क्रिन बर देगी नागरिक अपनी पसंद के अनुसार विकल्पो को चुन सकते हैं जैसे मोबाइल रिचार्ज कूपन, रेस्टोरंट या सिनिमा में जूट का कूपन, शोर्म डिसकाउंट कूपन या कुछ और कूपन प्रकार को चुनने के बाद मशीन उस वेक्ती को टोकन प्रिंट करके रेगी जबशित्पूर एक्चेस विभाग के विशेश पदादी कारी संजे कुमार ने बताया कि बुदबार को जलनो कमपनी द्वारा निर्मत ऐसी तीन आरवियम मशीने शेहर में मंगवाई जा चुती है जिसमें से दो मशीनों को दोनों बस्टैंड मानगो और साक्षी तथा एक को बिश्टपूर के भिड़भार वाले इलाके या जबली पार्क में लगाया जाएगा जो जलनो कमपनी दौरा मनाईगे हैं एक पीपी मोड पर लगाई जा रहा हैं इसमें जो मसीन है वो मसीन टच स्कीन अधारिद हैं जो कमांड से वो टच स्कीन जैसे एक्टियम होता है वैसा रहेगा अगर कोई बैकती है गैलन है कैन है या पानी मोदल है जो सेपोसाई कर ह यूज़ करने के बाद जस्ट में फेकने के बज़ाए वो उसमे डाल सकता है। इसके लिए उसको इंजट बोतल और में क्लिक करना होगा। फुल जाएगा उसमें बंदो जाएगा। लेकिन डालते वक्त जो है वो जो बोतल पर या कैन में या उस कंटेनर में जो QR कोड होता है या वार कोड होता है उसके अमसार से मसे रिट कर लेगी कि यह किस चीज का कैन है और कितना है इसमें डिसकाउंट है। तो फिर अब एक रुपर से लेकर दस रुपर कहीं कि पजास अतर तक भी है अलगल मावलोग में तो वो पैसे कैसे रिंबर्स करना है इसके लिए स्क्रिंट पर आएगे। उसमें डिखा होगा कि आप को क्या रिचार्च कराना है या आपको फ्री वाइफा यूज करना है उतने पैसे इसमें डिसकाउंट किसी सोफ में या किसी से नेवाहौल में या किसी रेस्ट्रेट में जाहीं तो आफशन आएगा तो उसका प्रिंट आउट मसीश ने कल इसे कुपंधारा को इतना डिसकार्ट लिया जा जिंशित पुर के कदमा में दस करोड की लागत से बनने वाले कन्वेंशन सेंटर का मन्फरी सर्यूराय ने भूमी पूजन किया इस दौरान मन्फरी ने साक्ची में लाइबरी और सुनारी के दो महानी में पार्ग बनाय जाने की जल्दी गोशना की कारिकर्म के दौरान मन्फरी सर्यूराय ने मीडिया से बाचित की उन्होंने कहा कि रगुबर सरकार तवारा कैबिनिट की बैठक में सरकारी और खास महल भूमी नीते नर्धारन की स्विक्रिती प्रदान की गई है जिस पर मंत्री सर्यूबराय ने मुख्य मंत्री को बढाई दी वही कहा कि इस बिल में कई खामियां हैं जिसे सुधारना चाहिए बहुत चलबाजी में कैबिनिट में से लाया गया है इसमें 1985 के जगा जब से चारकंड बना है यानि वर्ष दोगजार को आधार बनाना चाहिए था तो मुझे लगता है कि एक अच्छा नीड़े सरकार ने लिया है और ये बधाई मैं देना चाहता हूँ गर इस नीड़े को और अच्छा हम बना सकते हैं और मुझे लगता है कहीं ने कहीं बहुत गहराई से बिशार इस पर हुआ नहीं क्योंकि मैंने देखा है कि मुख सचीव के अधरिष्टा में एक कमिटी बनी उस कमिटी ने 19 तारीकों मिटिंग की और 20 की कैबिनिट में आ गया जो बिलकुल गरीब लोग हैं जो एक दिसमील दो डिसमील जमीन पर जोपी रागर बस गये हैं उनको सीधे बासगित का पट्टा उनको दे देना चाहिए और जो पांच जिसमील से उपर जिन्होंने कबजा किया है कोई उपर सीमा नहीं रखते हुए उनको हम लीज दे दें उनसे हम सलामी वसुलें और जो इसका कट अफ डेट है उननी सो पचासी का जनवरी याननी जो उननी सो चौरासी तक बसा है तो कम से कम जब ही राजी जीस दिन बना वो हमको सीमा रेखा करनी चाहिए जिबशिपूर में भाषपा द्वारा पश्चिम विधानसभा शेत्र में अभिननन समारों का यूचिन किया गया इस दोरान पश्चिम विधानसभा के विधायक समंत्री सर्यूगराईस में शामिल हुए कारिक्रम के दौरान पश्चिम विधानसभा में भाश्पा द्वारा एक विशाल बाइक रैली निकाली गई जिसमें मंत्री सर्यूराय बाइक में बैच कर अपने पूरी विधानसभा शेद्र का नर्ख शंखिये वहीं सर्यूराय में सैक्रो कारिकरता उपस्तित थे इस कारिक्रम का मकसद आने वाले 2019 विधानसभा चनाओ की त्यारी है वहीं मंत्री सर्यूराय ने अपने विधानसभा शेद्र में हुई उपलबधियों को लोगों तक पहुँचाया साती पस्तित विधानसभा में होने वाले कई योजनाओं की घोष्ना भी उन्हों ने की और सैक्रो कारिकरताओं से मंत्री सर्यूराय इस दोरान रोबर हुए उन्होंने कारिकरताओं को सरकार की योजनाओं को लोगों तक पहुँचाने को कहा तो उसमें ये सबी खुद बखुद आगे आ जाते हैं एक एक कारिकरता नितिक तो समाल लेता है आज उसी तरह के एक छण रहा है कारिकरताओं को लग रहा है कि हम लोग जो चाहते थे वह एक कामेहा पर हो रहा है जिम्शेतुर में जिलाप्रशासन, अक्छेस और टाटा कमपनी दवारे कभियान चलाया जा रहा है इसका मकसद शेहर में ट्रैफिक विवस्था में सुधार, पार्किंग विवस्था समेथ शेहर के चौक चौराहों पर अड़े बाजी पर रोग लगाना है इसको लेकर सिटी डियस पी, ट्रैफिक डियस पी समेथ कई अधिकारियों ने शेहर का निरिक्षन किया मानको बस्टैंड साख्चित पुराना बस्टैंड समेथ कई अधिकारियों ने मॉनिटरिंग की इस अभ्यान में शेहर को स्मार्ट बनाने का कारे किया जा रहा है सड़क किनारे लगे अवैध दुकानों को हटाया जा रहा है साथी आटो और लोगों के वहनों के लिए पार्किंग की समुचित व्यवस्था की जा रही है जिससे शहर में ट्राफिक के साथ-साथ पार्किंग की विवस्था में सुधार होगी सिटी डियेसपी ने बताया कि शहर के सड़क किनारे लगे अवेट दुकानों को हटाया जा रहा है जिससे सड़क चोड़ी होगी लोगों की परिशानी भी कम होगी जो काफी सुधार लाने के लिए नए पारकिंग स्थलों का चनित कर रहे है और पूरी विवस्था में दस दिन के अंदर हम लोग काफी सुधार ले आएंगे जो फालतू अड़े बाजी है उस पर भी कारवाई होगी है जमशित पुर्खे टेलकोशित में चल रहे स्कूलों के मनमाने रवये के खिलाब शिक्षा प्रसार केंडर में भाचपा कारे करताओने शिक्षा सत्ता ग्रे के तहट एक दिवसी धरनादिया साथी स्कूलों के मनमाने रवये को बंद किये जाने की मांग उठाई पूर में इनके द्वारा ग्यापन सौपकर इस मनमाने रवये पर रोक लगाने की मांग की गई थी लेकिन उसका कोई भी असर दो मात तक नहीं दिखा जिसके बाद इनके द्वारा यहां निश्चित काली धरना बुद्वा से शिरू किया गया लेकिन इसके बाद स्थानिय प्रशासन तथा टाटर मोटरस प्रबंधन के लिखे ताश्वासन के बाद धरनी को समात कर दिया गया इस दोरान भाशपा जला मीजिया प्रबारी ने कहा कि शिक्षा की काला बाजारी यहां चरम पर है सभी स्कूल अपने मनमाने रवेए पचल रहे हैं और अगभागों से केवल मुद्रा दोहन किया जा रहा है जिस कारण से विवश होकर यहां धरना दिया गया इन्हों ने कहा कि इस पर उचित कारवाई के लिए फिलहाल दो दिनों का समय प्रफ्रासन ने मांगा है और इसी आश्वासन पर धरने को फिलहाल स्थवित कर दिया गया है और अगर इस समय में कोई छोस पहल नहीं की जाती है तो आगे उगरांदोलन खिया जाएगा लेकिन दो महिने से भी ज़्यादा समय होने के बावजूर प्रबंदन जो है समवेधन शूने है स्कूलों की मनमानी चरम पर है और स्कूल जो है एक ही चिनित दुकान से यूनिफॉर्म और किताब खरिदने के लिए बात दिकर रही थी उसको लेकर के अभी वागा को और चातरों का गुस्सा फूटा है उन्होंने हमारी संस्था सिक्षा सत्यागरा संपर किया और मदद की गुहार लगाई उसी गुहार को सुनते हुए आज हम लोगों ने यहाँ पर सांकेतिक धरना प्रदर्शन किया है जिसमें अभी तक कोई अधिकारी जो है आकर के आस्वासन दे रहे हैं कंपनी की ओर से कि आपकी जो मांगे है वो मान ली जाएगी जारगन राज अराज पत्रत कर्मचारी महासंग और जारगन राज चतुर्त वर्गे कर्मचारी महासंग की उसे सराई किला खरसवा जला मुख्याले पर एक दिवसी धरना प्रदर्शन किया गया वैसे कर्मचारियों ने मुख्य रूप से साथवे वेतनायों का लाप, पदुन्नती, चतुरवर्गे कर्मचारियों के भत्ते में बढ़ोतरी आदी मांगों को लेकर धरना दिया नहीं कर्मचारियों ने साफ कह दिया कि राजय सरकार उनकी नौ सुत्री मांगों को जल्दी नहीं मानेगी तो मुखे मंद्री आवास का घेराव किया जाएगा यदि उसके बाद भी सरकार अपने जद पर अड़ी रहती है तो अनिश्चित काल के लिए वे धरने पर चले जाएंगे जारखन राज राजपतित कर्मचारी महासंग के आहवान पर एक गारा सुत्री मांगों की पूर्ती है तो एवं जारखन राज चतुत बर्गिया सरकारी कर्मचारी संग के आहवान पर नौसुत्री मांगों की पूर्ती है तो चरनबद आंदोलन के जरिये आज सराइकेला खरसमा जीले के समार नाले परिशर के समीत तमाम कर्मचारी धर्ना के माध्यम से अपने मांग की पूर्ती है तो मान्य मुखमंत्री जारखन सरकार को मांग पत्र उपाईब सराइकेला खरसमा के माध्यम से समर्पित करेंगे जिम्शित्पुर के गोल मोरी थाना शियत में ट्रक ड्राइवर संग ट्रक मालिक विवेश कुमार को अग्याद दो अपराधियों ने कोली मार दी जिसके बाद दो अपराधि वहां से फरार हो गए गोली की आवाज सुनकर वहां लोगों की भिड़ उमर पड़ी तब जाकर लोगों ने खायल वरेश को अनन फानन में ट्ये मिश्वे भर्दी कराया जहां वे खत्रे से बाहर बताय जा रहे हैं सुशा मिलते ही मौके पर सिटी डियस पी ठाना प्रभारी पहुंचे और पूरे मामली की 96 बिन में चुट गए बताया जा रहा है कि घटना सी आरेम गेट के पास की है जहां ट्रक मालिक वरेश कुमार जो की यूपी के रहने वाले हैं अपने ट्रक में माल लोडिंग कर जमशितपुर से दिल्ली के लिए रवाना हो रहे थे तब ही वहाँ बाइक से दो अग्यात अपरादी आये और उनसे पूछने लगे कि शशी कमाल है क्या उन्होंने कहा कि नहीं पता बस इतने में उन्हें गोली मार दी गई फिल्हाल गोली उनके पैर में लगी है और खत्रे से वे बाहर है नहीं पूरे मामले की चांच पुलिस कर रही है अधित्रपुर्द ठाना पुलिस अधित्पुर्द सापड़ा घाट से बालू का उत्खनन करते हुए एक ट्रैप्टर और एक हाईवा को दबोश लिया इस दौरान हाईवा का चालग भागने में सफल रहा आदितपुर पुलिस सापड़ा घार से अवैद रूप से बालू का उठाव करते विए एक ट्रैक्टर और एक हाईवा को चप्त कर लिया है इस दोरान हाईवा का चालग भागने में सफल रहा नदी किनारे बालू का उठाव करते पुलिस ने इने पकड़ा और वहनों के काउजातों के बारे में जोनना चाहा तो चालकों के पास वैद काउजात नहीं थे तब ही इन वहनों को पुलिस थाने ले गई ट्रैक्टर के चालग को फिलहाल थाने में रखा गया है रोक कर उसे पुछताज करने पर जेवरी कालजाद मांगने पर कोई कालजाद प्रस्तूत नहीं किया गया है फिलाल उसे सीज कर लिया गया है और अगरतर कारोई की जा रही है एक ड्राइवर की गिरफतारी हुई है और एक आईवाकर ड्राइवर बाग लिया है सराइकरा खरसवा जिला पुलिस को बड़ी कामयावी हाथ लगी है आपको बता दे कि जिले के आदित पुर्थाना पुलिस में महस 12 घंटे के विल्टर ही अलग-अलग मामलों में लूट पार्ट करने वाले गिरों के तीन लुटरियों को गरफतार करने में सफलता प्राप की है वहें जिला पुलिस के लिए इसे बड़ी कामयावी के रूप में देखा जा रहा है आपको बता दे कि पिछले दिनों 24 घंटे के भीतर लूट की दो बड़ी घटनाई हुए थे जिसमें जिला पुलिस की कारेशैली पर सवाल पे उटने लगे थे अभी दोनों ही मामलों में पुलिस के हाथ खाली ही थे वहीं ताजा मामला लूट का ही है जहां मेला देकर लूट रहे दो यूपकों से हधियार का भे दिखा कर मुबाइल और पर्स लूट कर चाहर पांच अपरादी भाग निकले थे आधित्पुर्थाना पुलिस के सक्रेटा से महज 12 घंटे के भीतर ही मामले के दो अभीयोग लूट के मुबाइल के साथ करफतार हो गए वहीं दोनों लूटेरों का नाम राखाल सर्दार और बादल सर्दार बताया जा रहा है महीं पुलिस अनना अभ्योगतों की तलाश में छापे मारी कर रही है सराइकेला खरसवा जिले के सराइकेला थाना अंदरगत खरसवा रोड के समिप बुरोडी पुलिया से चक्रा कर दो सगे भाईयों की घटना स्थल पर ही मौथ हो गई घटना पुदवार सुबद 10 बजे की बताई जा रही है वही घटना के संबन में ब्रितक के परिजन ने बताया कि दोनों भाई एक मोटरसाइकल पर सवार होकर शादी समारों से लोट रहे थे बुरोडी पुलिया से ठक्रा कर दोनों की घटना स्थल पर ही मौद हो गई वही पुलिस को सूचना मिलते ही दोनों शव को अपने कबजी में लेकर पुलिस ने पोस्ट माटम के लिए भेश दिया है दोनों ही भाई चिलकू और कोविनपूर के रहने वाले थे देश के सबसे बड़े बैंक घोटाले का अब जमशित्पूर में भी असर दिख रहा है पी एनबी घोटाले की चाज के तहर सरागेला खरसवाज जले में भी एडी के दल ने छापे मारी की आपको बता दे कि एडी की टीम ने जले की आदित पुश शेरी पंजाब चोग सिर्थ न्यू नर्मला जुएलरी अंड संस में करीब 7 घंटे तक सर्वे करते विए करीब 12 लाग से अधिक मुल के गितांजली के हीरो को चप कर लिया है वहें रात के करीब डिड़ बजे तक इनका सर्वे जारी था वहें एडी की इस कारवाई के बाद जुएलरी मालिक हैं बताया कि एडी द्वारा कितांजली के 5 पादों को जब्त कर लिया गया है जिसका बाजार मूल 11 लाग से 12 लाग तक का है उधर एडी की कारवाई के बाद हीरा कारवारियों में हरकम मचा हुआ हुआ है जमशित पुरके सितारामधेरा थाना शितर अंदर्गत पुराना सितारामधेरा में खाना बनाने के दौरान पती पतनी दोनों जुलस गए दोनों को गंबीर अवस्था में एमजियो मस्पताल में भर्ती करवाया गया है यहां दोनों पे इस्तित गंबीर बनी हुई है बताया जा रहा है कि पूजा नाग खाना बनाने के लिए स्टोब जला रही थी उसी समय स्टोब फट गया जिससे पत्नी के शरीर में आग लग गई उन्हें बचाने के लिए पती मोहन नाग भी जुलस गए दोनों के लाज के लिए मशियमा स्प़्दाल में भर्टी करवाया गया है दोनों का लाज माच चल रहा है राजी के मुखे मन्विक द्वारा मगलवार को 되는데 बसzyka बस्तियों के मालिखाना हग्प के मुद्दे पर बिल्ट तयार कर क्याबिनेट में लाया गया जिसमें लीस का प्रस्ताव लाया गया है और इसका आधार वर्ष 1985 को बनाया गया है अब इस मामले में रुआजनेती तेज हो गई है इस संबन में जाविमों के महासचुगने से सरा सरा खलत बताया इस दारान नहींने कहा कि जशित पुल में अधिकतर बस्तियां 90 के गश्में के दशप में बनी है और इस लीस के समज़ूते में 1985 को आधार बनाया गया है तो अब इन बस्तियों का भविष्य क्या होगा ग्योग इस 85 के बाद बनी है इन्होंने कहा कि वर्ष 1985 को आधार बनाया जाना गलत है चूंकि अधिकतर बस्तियां इसके बाद ही बसी है अधिकांद बस्ति आपको याद होगा कि 1987 के बाद निर्मल महतो के हट्या कांड होने के बाद सहीद होने के बाद है यह सिती का निर्माण हुआ कि पूरी बस्तियां जो बसी उसके बाद बसी फिर शिडुल 2 में जो 3 में लोग बसे है या शिडुल 4 में विद्यापती नगर की जमीन उसका भवी से क्या होगा और यहां तक की भिरसा नगर में 10 डिस्विल सदी लोगों की जमीन है उसका फ्रीचर क्या होगा इसके बारे में क्लियर कटनी है नंद परिवार कल्यान समीटी जम्शित पुल के उसे टेलकुस्थित रुक्रेशन क्लब पे समीटी के उसे देश के विर शहीद सैनीकों किस्वनती में शौथा रग्तदान शिविर का युचन किया गया इस माके पर मुख्य अधिठी ने शहीदों की तस्वीर पर मालियर पान इवंदी प्रज्वलिद कर उन्ही नमन किया संस्था के अध्यक्ष मनोश कुमार यादव ने कहा कि संस्था का एक ही मुकसद है कि गरीब इवं असहाई लोगों की मदद करना और रक्त के अभाव में किसी की मृत्यून ना हो इसलिए संस्था रक्तदान शिविर का युचन करते आ रही है शिविर को सफल बनानी के लिए सभी ने इसमें बढ़ चड़ कर भागिया अपने अपने एक बहुत ही महत्पून लडाई थी चाना के साथ हम सब जगा हारे जरूर थे लेकिन इस जगा पर रिजांगला पर हम लोगों ने चैनीज सेनिकों को के दात खटे कर दिये थे और वीर अहीरों ने बहुत ही बड़ा योगदान दिया था भारतिय सेना के लिए तो उसकी याद में हम लोगे रगदान सवीर करते हैं हमारे साथ लगाता चुड़े रेने के लिए आप हमें यूट्यूब पर ज़रू सब्सक्राइब करें